दी हमारा hair growth नहीं हो पा रहा है, बाल बिल्कुल भी नहीं बढ़ रहे हैं एंड hair फॉल इंक्रीज होते जा रहा है, बाल बीच बीच में से बहुत ज़्यादा टूट रहे हैं, क्या किया जाए, कौन सा रेमेडी यूज़ किया जाए। इतने सारे कमेंट्स आते हैं, इतने सारे मैसेजेस आते हैं, मैं खुद ये सोचने पर मजबूर हो जाती हूँ कि कौन सा रेमेडी आप लोगों के साथ शेयर किया जाए जिससे आपके सारे के सारे hair प्रॉब्लम्स एक बार में ही ख़त्म हो जाए। मैं खुद बहुत ज़्यादा सर्च करती हूँ, बहुत ज़्यादा इस पर स्टडी करती हूँ, then आपको कोई रेमेडी शेयर करती हूँ। एंड फ्रेंड्स, इन्हीं होम रेमेडीज़ में से एक रेमेडी आज के इस वीडियो में मैं आपको शेयर करने वाली हूँ। एंड ट्रस्ट मी, मैं आपको ये यकीन दिलाती हूँ कि इससे किसी तरह का कोई साइड इफेक्ट नहीं होगा। एंड आपके बालों में जितने भी प्रॉब्लम्स हैं ना, अगर इस होम रेमेडी को आप कंसिस्टेंसी बनाए रखते हैं तो ट्रस्ट मी आपके सारे प्रॉब्लम्स खत्म हो जाएगा। सबसे पहला प्रॉब्लम तो आपका hair फॉल रुक जाएगा। फर्स्ट यूज़ के बाद ही आप देख पाएंगे कि लगभग 20 टू 30% hair fall कम हो गया है एंड hair growth धीरे धीरे इंक्रीज ज़रूर होगा। बाल हमारे बीच बीच में से टूट जाते हैं ना, वो टूटने वाला जो प्रॉब्लम है ना वो भी ख़त्म हो जाएगा। इतने ज़्यादा ये इफेक्टिव है। तो आज का वीडियो हम कंटिन्यू करते हैं। तो इस रेमेडी को बनाने के लिए जो सबसे मेन चीज़ एंड सबसे यूनिक जो चीज़ है ना वो है palak. palak में होता है vitamin A and vitamin A का क्या काम होता है ये चीज़ मैं आपको बताती हूँ क्लियरली। हमारे स्कैल्प में जो ऑयल प्रोड्यूस हो रहा है नेचुरली, उसे ये रेगुलेट करने का काम करता है। अगर किसी रीजन से ऑयल प्रोडक्शन इंक्रीज़ हो जाता है तो हमारा स्कैल्प जो है ना बहुत ज़्यादा ऑयली हो जाता है एंड hair मतलब बहुत ज़्यादा वीक हो जाते हैं एंड झड़ने लगते हैं। एंड ऑयल प्रोडक्शन अगर कम हो जाता है तो हमारा स्कैल्प ड्राई हो जाता है, डैंड्रफ का प्रॉब्लम होता है एंड हमारे hair वीक हो जाते हैं एंड hair फॉल का प्रॉब्लम अगेन इंक्रीज़ हो जाता है। तो इसे ये रेगुलेट करने का काम करता है ऑयल प्रोडक्शन को, ठीक है फ्रेंड्स। palak में होता है दूसरा विटामिन सी। विटामिन सी का क्या काम होता है ये चीज़ मैं आपको बताती हूँ। विटामिन सी हमारे अंदर कोलेजन प्रोडक्शन को बूस्ट करता है, hair growth में एंड हेयर रीग्रोथ में बहुत अच्छा रिजल्ट देता है फ्रेंड्स, ठीक है। तीसरा जो चीज़ मौजूद है वो है आयरन। आयरन का क्या काम है आपको अच्छे से बताइए। हमारे hair कलर को डार्क बनाने का काम करता है, तो आप ये कह सकते हैं कि हमारे hair में ब्लैकनेस को ये इंक्रीज़ करता है। चौथा इसमें मौजूद होता है विटामिन बी। विटामिन बी मैंने आपको भी इसके बारे में बहुत बार बताया है कि विटामिन बी हमारे hair growth में बहुत अच्छा वर्क करता है। बालों को अच्छे से ग्राइंड कर लीजिए मिक्सी में एंड मिक्सी में ग्राइंड करने के बाद आप इसे बिल्कुल अच्छे से छान लीजिए, कोई भी बारीक छलनी के हेल्प से या फिर कपड़ा के हेल्प से। छानने के बाद जो आपको जूस निकल करके आएगा ना, यही जूस आपको यूज़ करना है। करना है कोई भी प्लेन ऑयल मिक्स कर देना है एक चम्मच। आप चाहें तो कोकोनट ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं, ऑलिव ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं या फिर तिल का तेल का भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको सुटेबल होता है तो आप प्लीज़ ऑलिव ऑयल ही यूज़ कीजिएगा, ठीक है, इससे बहुत ज़्यादा बेनिफिट होता है। तीसरा हमें क्या करना है, इस पर ग्लिसरीन आप डाल सकते हैं। ग्लिसरीन में हाइग्रोस्कोपिक नेचर होता है, that means ये हमारे बालों में जो मॉइस्चर है, जो हाइड्रेशन है, उसे ये लॉक करने का काम करता है। अगर ग्लिसरीन नहीं डालना चाहते हैं तो आप यहाँ पर हनी भी डाल सकते हैं, आधा चम्मच, ठीक है। इन तीनों चीज़ों को बिल्कुल अच्छे से आप मिक्स कर लीजिए एंड पूरे बालों पर स्कैल्प से लेकर hair एंडिंग तक पूरे अच्छे से अप्लाई कर लीजिए एंड इसे आप 45 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दीजिए, hair वॉश कर लीजिए। विद इन फर्स्ट यूज़ आप ये नोटिस कर पाएंगे कि काफ़ी हद तक आपका hair fall कम हो गया है। इतना अच्छा ये वर्क करता है। एंड जैसे जैसे आप इसे कंटिन्यू करते जाएंगे वैसे वैसे आपका hair growth भी इंक्रीज़ होगा एंड hair रीग्रोथ भी फास्ट होगा। तो फ्रेंड्स, अब हम कुछ क्वेश्चंस के बारे में बात करते हैं। क्या बच्चे इसे यूज़ कर सकते हैं? हाँ, यूज़ कर सकते हैं, किसी तरह का कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट अगर आप, अ, टेन प्लस हैं तब ठीक है फ्रेंड्स। एंड सप्ताह में हमें कितना बार यूज़ करना है? सप्ताह में सिर्फ एक बार इस रेमेडी को यूज़ कर लीजिए, काफ़ी है। इतना ज़्यादा पावरफुल है ना, आपको दो तीन बार करने का ज़रूरत ही नहीं है, सिर्फ एक बार कर लो, काफ़ी है। तो I think अब मैंने सारा चीज़ आपको क्लियरली बता दिया है, बट फिर भी कोई डाउट रह गया है, कोई क्वेश्चन रह गया है तो आप हमें कमेंट कीजिए, मैं आपके कमेंट का हंड्रेड परसेंट आंसर करूँगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care. And friends, आपको कितना रिजल्ट मिला है आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, ठीक है फ्रेंड्स।